Anurag Kashyap की एक मूवी आती है जिसका नाम है Dobaaraa. ये जो मूवी है वो कॉपी है एक स्पेनिश मूवी जिसका नाम है Mirage. Mirage movie already Netflix पर अवेलेबल है, जिसको मैंने लगभग दो साल पहले देख लिया था, उसका रिव्यू भी मैंने कर रखा है। अब यहाँ मुझे एक चीज जो समझ नहीं आई वो ये कि एक ओरिजिनल मूवी ऑलरेडी नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है, लोग उसको देख सकते हैं, तो तुमने उसकी कॉपी करके थिएटर्स में रिलीज कर दिया, इतनी हिम्मत आ कैसे जाती है? और Bollywood वाले इस कॉपी कट पेस्ट करने को, यानी इस कॉपी करने को क्रिएटिविटी का नाम कैसे दे देते हैं। अब यहां पर मूवी तो मैंने नहीं देखी है और ना ही मेरा देखने का कोई मूड है, क्योंकि जैसे मैंने लोगों के ओपिनियन सुने हैं, आईएमडीबी के ऊपर जैसे इसकी रेटिंग मिली है, वहां पर लोगों ने अपने रिव्यू वहां लिखे हैं, तो भाई साहब बहुत बुरे बुरे बहुत खराब रिव्यू दिए गए हैं। तो मेरा कोई मन नहीं है कि ऐसी मूवी हो ये जिसको जाकर मैं देखूं थिएटर्स में और पैसे बर्बाद करके आऊं। नहीं भाई, मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है। कुछ टाइम बाद ये ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ जाएगी, तब देखेंगे, तब देख मतलब वहां पर अगर मौका मिलेगा तब देख लेंगे, वरना अभी तो कोई फिलहाल इरादा है नहीं। खैर, वीडियो बनाने का मेन मुद्दा क्या है, अभी ये मूवी रिलीज होने से पहले Anurag Kashyap ने अपने इंटरव्यू दिए। एक तो सिंगल इंटरव्यू दिया, एक दूसरा इंटरव्यू दिया जिसमें Taapsee Pannu उनके साथ थी। Taapsee Pannu ऑब्वियसली वो इनकी मेन भूमिका के अंदर है, जो मूवी आई है Dobaaraa उसमें मेन भूमिका के अंदर है। अब यहाँ पर जो अपना पहला इंटरव्यू देते हैं तो इनमें इनसे पूछ लिया जाता है कि जो मूवीज नहीं चल रही है उसके पीछे रीजन क्या है। अब आपके दिमाग में क्या है कि जैसे Bollywood का हाल आप देख रहे हो कि उनकी जो मूवी नहीं चल पा रही है, रीजन क्या है। अब भूल भुलैया टू को अगर आप साइड में हटा देते हो तो उसने काफी अच्छा कलेक्शन करते हैं किया है। अगर उसके अलावा मैं बात करूं एक विलन रिटर्न, भाई साहब इतनी वाहियात मूवी, शमशेरा, वो औंधे मुगरी, या फिर मैं बात करूं अभी लाल सिंह चड्ढा मूवी की बात कर लो या Raksha Bandhan की बात कर लो, लगातार जितनी मूवीज आई हैं किसी ने भी ढंग की कमाई नहीं की है। ढंग की कमाई छोड़ो, उनके शो जो है वो कैंसिल होते हो, मतलब हुए हैं, होते होते बच्चे के उनके शोज जो है वो कैंसिल हुए हैं। तो यहां पर आपका जवाब क्या होगा? यही होगा कि यार इनको और वर्क करना चाहिए, क्रिएटिविटी करनी चाहिए, कॉपी करने के बजाय खुद को अपना दिमाग यूज कर लेना चाहिए जो इनके पास हो तो। तो यहां पर ये सब चीजें करेंगे तो शायद Bollywood जो है वो वापस रिवाइव हो पाए और वापस ऑडियंस को अपनी तरफ खींच पाए। लेकिन Anurag Kashyap जी का तो जवाब ही अलग है। इनका कहना है
मेन प्रॉब्लम है कि लोगों के पास पैसे नहीं है खर्च करने को। इकोनॉमिक्स, आप पनीर पे तो जीएसटी दे रहे हो, हाँ, आप खाने की चीजों पे जीएसटी दे रहे हो, उससे डिस्ट्रैक्ट करने के लिए ट्रेंड होता है boycott this, boycott that, boycott Bollywood. लोगों के पैसे हैं या नहीं, लोग फिल्म देखने जाना चाहते हैं तब जब श्योरिटी है कि ये फिल्म सबको पसंद आ रही है, या फिर लोग उस फिल्म का सालों से वेट कर रहे हैं। लोगों के जेब में पैसे नहीं है खर्चने को। हमारे देश में खतरनाक इकोनॉमिक स्लम चल रहा है, हमें उसके बारे में बात करनी चाहिए, उसके बारे में हम कोई बात नहीं कर रहे।
Bollywood में फिल्मों में लोगों को उलझा के सारी असली प्रॉब्लम से हटा दिया जाता है। Bollywood नहीं तो क्रिकेट, ये दो चीज के बारे में बात करते रहो, लोगों को पता नहीं चलेगा हमारे देश में प्रॉब्लम क्या चल रही है।
Anurag जी के अकॉर्डिंग जनता के पास पैसे नहीं है क्योंकि पनीर के ऊपर जीएसटी लग गया है, खाने की चीजों के ऊपर जीएसटी लग जाने के कारण जनता के पास पैसे नहीं है और पैसे ना होने के कारण मूवी जो है वो फ्लॉप हो रही है। भाई साहब कौन सा नशा फूंक कर बैठे हो यार, कान में क्या तेल डाल रखा है। एक बार जरा कार्तिकेय 2 मूवी को देख लो, उन्होंने कैसे एक तरीके से प्रमोशन नहीं की थी, कार्तिकेय 2 मूवी की कोई प्रमोशन नहीं थी हिंदी बेल्ट के अंदर, एक बहुत एक लो बजट के अंदर वो मूवी बनी हुई, शुक्रवार को उसको स्क्रीनिंग नहीं मिलती है, शनिवार को मूवी रिलीज होती है, सिर्फ 50 प्लस स्क्रीनिंग के साथ वो रिलीज होती है। और धीरे धीरे जैसे इसको लोगों ने पसंद किया, इसका कंटेंट इतना बढ़िया फ्रेश कंटेंट था, लोगों ने इसे पसंद किया, इसकी स्क्रीनिंग हजार प्लस हो जाती है, हिंदी बेल्ट के अंदर करोड़ों रुपए कमा के चली जाती है। लाल सिंह चड्ढा, रक्षाबंधन जैसी हाई बजट की मूवी इसके सामने होती है, वो नहीं चल पाती, उनके शोज कैंसिल करने पड़ते हैं पड़ जाते हैं। लेकिन कार्तिकेय 2 का जो रिव्यू आपके सामने आता है, जैसा रिस्पॉन्स आपके सामने आता है, लोग भाई साहब उस मूवी को देखने के लिए जा रहे हैं, लेकिन भाई साहब को वो सब चीजें नहीं देखेंगे। ये तो वही है ना, शुतुरमुर्ग की तरह अपना सर जो है वो जमीन में गाड़ कर बैठ जाएंगे और फिर कहेंगे कि नहीं नहीं जीएसटी जो है वो लग गया है पनीर के ऊपर, इसलिए लोग जो मूवी है वो नहीं चल पा रही है, लोग देखने कैसे आएंगे क्योंकि उनके पास पैसे नहीं है। वाह यार, कहाँ से ऐसा यार तुम कॉन्फिडेंस या फिर ऐसी कहाँ से दिमाग में ऐसी बातें आ जाती हैं, क्या ऐसा खाते हो कि ऐसी चीजें हक देते हो। रियलिटी की बात यह है कि लोगों के पास पैसे हैं, लेकिन वो तुम्हारी मूवी देखने जाए ही क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्रिएटिविटी के नाम पे तुम उनको कॉपी ही तो दिखा रहे हो, ओरिजिनल कंटेंट तुम्हारे पास है नहीं, ऊपर से तुम उनके अंदर प्रोपोगंडा और घुसेड़ देते हो। कोई इंसान मूवी जब देखने जाता है तो उसका मेन मोटिव होता है ना कि वो दिन उसके पूरे हफ्ते की जो थकान है या फिर उसने काफी टाइम से कोई एंटरटेनमेंट नहीं लिया है तो वो जाकर एंटरटेनमेंट के लिए कोई मूवी देखे। लेकिन तुम्हारी मूवीज ऐसी होती हैं कि जब वो बाहर निकलता है तो वो पछता रहा होता है कि उसने ऐसी वाहियात मूवी के ऊपर रुपया खर्च कर दिया। फॉर एग्जाम्पल रक्षाबंधन की बात कर लो, रक्षाबंधन मूवी जो है वो रक्षा मतलब राखी के दिन वो आती है और ऐसी वो मूवी है जब इंसान बाहर निकल रहा है तो वो यार वो रिग्रेट हो रहा होता है कि यार ये मूवी क्यों देखी, इतनी ज्यादा उसके अंदर नेगेटिविटी चीजें दिखाई गई हैं यार। मैं फिलहाल उसके बारे में बात कर, नहीं करना चाहूंगा, बट एक जो मेन पर्पस ये होता है ना, वो खुशी खुशी आया है मूवी देखने तो खुशी खुशी बाहर निकले, लेकिन वो तुम्हारी मूवीज में नहीं है, ऊपर से तुम उनके सर में दर्द करके और भेज देते हो। इसके अलावा जो दूसरा इंटरव्यू हो जिसमें Taapsee Pannu और Anurag Kashyap दोनों होते हैं, बड़े चौड़े होकर बोल रहे होते हैं कि हमें भी Boycott होना है, हमें भी Boycott करके देखो, हम भी उस Boycott की गैंग में शामिल होना चाहते हैं। बड़ी खुशी होती है इनको उन Boycott को मतलब ऐसे कहते हुए। अब ये सब चीजें जो मैंने देखी ना, वो इंटरव्यू मैंने देखा तो मुझे एक चीज याद आई कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ बैठे होते हैं तो फ्रेंड्स में आपका मजाक उड़ा रहे होते हैं, आपको गुस्सा तो बहुत आ रहा होता है कि यार क्या करूं यार, ये मेरा मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन आप कर क्या सकते हो, कुछ भी नहीं सिवाय हंसने के। आप हंस रहे होते हो, मतलब हाँ हाँ मुझे अच्छा लग रहा है, मैं टॉलरेट कर पा रहा हूँ, हाँ मैं सब चीजें सह सकता हूँ। एक्चुअल में तो जल तो रही होती है, लेकिन कर कुछ नहीं सकते। सेम हाल इनका हो रहा होता है, मतलब ये कर भी कुछ नहीं सकते हैं सिवाय हंसने के।
अब Boycott तो इंसान तब करे ना यार जब तुम्हारी मूवी एग्जिस्ट करती हो, तुमने कंटेंट बढ़िया <laughs> बनाया हो, फिर तो उसको Boycott करने की बात आती है। अरे तुम्हारी मूवी ही नहीं चल पा रही है तो उसको Boycott करने का सवाल ही नहीं होता यार। तुम पहले मूवी बनाओ, उस पर पहले फोकस करो, क्रिएटिविटी लेकर आओ, ये कॉपी पेस्ट को हटाकर अपना ओरिजिनल कंटेंट लेकर आओ। अगर तुम्हारे पास दिमाग बचा है उसका यूज करो, और अगर तुमसे नहीं हो पा रहा है तो जो नया टैलेंट है उसको सामने आने दो, एटलीस्ट उनको मौका तो दो। तुम्हारे इन्हीं घिसी पिटी आइडियाज के कारण क्या है कि भैया तुम्हारे Bollywood का बहुत ज्यादा बुरा हाल हो चुका है, जनता नहीं आएगी ये सब बकवास देखने के लिए। और आज जनता के पास वो पावर है कि तुम तक अपनी आवाज पहुंचा सकती है और उसका इफेक्ट पड़ता है। आंखें बंद कर लेने से या जमीन में शुतुरमुर्ग की तरह से अपना सर दे देने से ये कह देना कि Boycott से कोई असर नहीं होता, तो भाई साहब तुम तो दुनिया के सबसे मंद बुद्धि इंसान हो कि भाई ये बातें बोल रहे हो और फिर कह रहे हो कि हमें भी Boycott की गैंग में शामिल होना है। तुम रहने दो, बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आप लोगों को कुछ भी कमेंट सेक्शन में लिखना है तो लिख सकते हैं, वो ओपन रहेगा, वैसे भी कुछ उसमें लिखता नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।